जय हिंद साथियों, आप सभी का the victory ADDA पर स्वागत है। कैसे हो आप लोग? आप सभी को पता है कि आज सत्रह तारीख हो चुकी है, कल अट्ठारह तारीख है और कल head constable telecom, animal transport और टेलीकॉम का पेपर है। कल मैं आपको एक सेंटर से भी रिव्यू दूंगा क्योंकि सेंटर हमारे आसपास बना हुआ है। जो भी प्रयागराज वाले हैं वो तो रहें साथ ही साथ। आज की वीडियो में खास बात यह है कि कल जब जैसे ही आंसर की आई, कल जैसे ही आंसर की आई उसके बाद बच्चों के मन में बहुत सारे सवाल आ गए कि पेपर इतना हार्ड कैसे आ रहा है। देखिए, पेपर ओवरऑल हार्ड नहीं था, पेपर कहूँगा तो ओवरऑल तो हार्ड नहीं था। इंग्लिश थोड़ी सी टफ थी, इंग्लिश पूरी भी टफ नहीं थी। अब तो ये तो हमें एक्सपेक्टेड रहता ही है मेरे भाई कि अगर आपके बीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो पाँच क्वेश्चन तो ऐसे ही होंगे जो नहीं कर पाया कोई भी, मुश्किल लगेंगे। पंद्रह क्वेश्चन में आपको भी पाँच क्वेश्चन ऐसे लगेंगे जो मॉडरेट लगेंगे, दस क्वेश्चन थोड़े आपको ईजी लगेंगे। ऐसे पेपर सेट होता है। जीएस भी ऐसी बनी हुई थी, जीएस में कुछ क्वेश्चन थे जो पांच क्वेश्चन जो समझ में नहीं आ रहे थे, पांच क्वेश्चन मॉडरेट लग रहे थे और दस क्वेश्चन जो हमें ईजी लग रहे थे थोड़े से। तो पेपर सेट तो ऐसे ही होता है, मगर उसकी वजह से अगर आप एग्जाम ही छोड़ दोगे तो ये तो गलत है ना भाई। और ऐसा पेपर बनना बहुत अच्छा पेपर बनता है। अगर ऐसे कभी पेपर बनेगा तो इसे हम अच्छा पेपर मानते हैं, इसे खराब पेपर नहीं मानते। इसे अच्छा पेपर क्यों मानते हैं? क्योंकि देखिए, जब आप इसको अच्छा मानते हैं किस लिए, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इसमें हर तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो जो एक स्टूडेंट होता है उसकी तैयारी कैसी है ये भी इस पेपर में दिख जाता है। अगर पेपर इजी बना देंगे तो जो बच्चा कम तैयारी किया हुआ है, जो अभी एक दो महीने में बस तैयारी किया हुआ है, वो भी कहीं ना कहीं कंपटीशन में आ जाता है और उस बच्चे के कंपटीशन में आ जाता है जो साल भर से तैयारी कर रहा है। तो वहां पर ये हो जाता है कि क्वालिटी में फ़र्क आ जाता है बच्चे बच्चे की। तो ये पेपर इस तरह का बनना है, इस तरह पेपर बना हुआ है, थोड़ा मॉडरेट लेवल का पेपर बना हुआ है। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि जो बच्चा पढ़ने वाला है उसको फ़ायदा बहुत मिलता है, क्योंकि पेपर हार्ड आएगा, जो नहीं पढ़ा हुआ है, जो कम पढ़ा हुआ है उसको मुश्किल लगेगा, उसके नंबर कम आएंगे, वो कट ऑफ से पहले बाहर हो जाएगा। और इसकी कट ऑफ भी लो रहती है, तो ज़्यादा मतलब फ़ायदा अच्छा होता है। इसमें फ़ायदा अच्छा ये होता है कि जो पढ़ने वाला बच्चा होता है उसको फ़ायदा होता है। तो आप सभी पहले एग्जाम देने जाओ, एग्जाम देने जाओ, क्योंकि बहुत से बच्चे एग्जाम कल का ड्रॉप कर रहे हैं। मुझे पता चला है कि कई सारे बच्चे मैसेज कर रहे हैं कि एग्जाम देने का मन नहीं कर रहा, एग्जाम पेपर देख के ऐसा लग रहा है इतना दूर ट्रेवल करके क्या करेंगे मेरे भाई। देखो, आप गलत कर रहे हो, ये काम बिल्कुल मत करो। आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे जाना चाहिए और सब कुछ करना चाहिए। डॉक्यूमेंट अपने लेके जाओ, अपना एडमिट कार्ड लेके जाओ, दो फोटो लेके जाओ, एडमिट कार्ड की कलर फोटो कॉपी लेके जाओ अपना, और आईडी प्रूफ लेके जाओ। बस इतना ही सामान, इतना ही लेके जाना है, ठीक है। बाकी कुछ पेन, और पेन ले लेना, एक ब्लू बॉल पेन ले लेना, वो भी ट्रांसपेरेंट ले लेना, ठीक है भाई। मगर एग्जाम सेंटर पे जाओ, पेपर के बारे में मत सोचो। कल मैं एग्जाम सेंटर पे आप सभी को मिलूंगा, सुबह से ही मिल जाऊंगा आप सभी को। और जैसे हमारे प्रयागराज में सेंटर बना हुआ है तो वहाँ मैं आप सभी को सुबह सुबह मिलूंगा। मगर आपकी जिम्मेदारी ये है कि आप सेंटर पे जाओ मेरे भाई, ऐसा मत सोचो कि सेंटर पे जाए ना जाए, जाओ।
जो होगा देखा जाएगा। अगर आप जब तक एग्जामिनेशन में बैठोगे नहीं तब तक आपका सिलेक्शन हो जाएगा क्या? घर बैठे आपका सिलेक्शन हो जाएगा? जब आप सेंटर पर जाओगे, पेपर देखोगे, हो सकता है मान लो पेपर इजी आ गया, वो मान लो पेपर इजी आ गया, अभी किसी को पता थोड़ी है, पता है क्या किसी को? पेपर इजी आ गया, बच्चे अब्सेंट हो गए, कट ऑफ कम चली गई, बोलोगे बाद में पछताओगे कि सर यार सर मेरा पेपर छूट गया, हमने पेपर छोड़ दिया, गलती कर दी हमने। तो वैसे ही कंपटीशन कम है, अगर आप पेपर छोड़ोगे तो और उन बच्चों के लिए हो जाएगा जो पेपर देने जाएंगे उनको फ़ायदा मिल जाएगा। तो प्लीज़ पेपर में छोड़ो, परीक्षा में बैठो, अपनी काबिलियत साबित करो, जितना हो सके। पेपर सेंटर दूर है कोई बात नहीं, अभी भी निकल जाओगे तो पहुंच जाओगे, ठीक है। तो प्लीज़ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा जाओ, और जो भी प्रयागराज में जिनका भी सेंटर बना है वो कमेंट कर देंगे, कल मैं उनसे मिलूंगा। जिनका प्रयागराज में सेंटर है वो प्लीज़, मैं इलाहाबाद प्रयागराज जहाँ मैं रहता हूँ, अगर यहाँ सेंटर है तो प्लीज़ कमेंट करना, कल आप सभी से मिलूंगा, कल आप सभी से लाइव रिव्यू लूँगा आप सभी का, ठीक है। चलो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाकी आप जाना जरूर, ठीक है। Thank you so much.